हेलो स्टूडेंट्स, इस लेसन का कुछ भाग हमने फर्स्ट पार्ट की वीडियो में पढ़ा था। किस तरह से बच्चा रास्ते तथा मेले में दुकानों को देख कर के अट्रैक्ट हो रहा था और वह इन चीज़ों को देख कर के बार-बार रास्ते में पीछे रह जाता था। मिठाई की दुकान के बाद वह किस दुकान को आगे देखता है? Let's see in this lines. A flower seller hawked a garland of gulmohar, a garland of gulmohar. The child seemed irresistibly drawn. He went towards the basket where the flowers lay heaped and half murmured, I want that garland. But he well knew his parents would refuse to buy him those flowers because they would say that they were cheap. So, without waiting for an answer, he moved on. इस पैराग्राफ में कुछ मीनिंग्स आए हैं। हॉक्ड, हॉक्ड मीन्स होता है कॉल्ड टू सेल, यानी बेचने के लिए जो दुकानदार आवाज़ें लगाता है उसके लिए हॉक्ड वर्ड यूज़ करते हैं। गार्लैंड मीन्स होता है मालाएं, जो फूलों की मालाएं बिक रही थी उसके लिए वर्ड आया है। इरिसिस्टिबली ड्रॉन मीन्स होता है अनकंट्रोलेबली अट्रैक्टेड, यानी अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर पाना उन चीज़ों को देख करके आकर्षित होकर के। Heaped, heaped means piled, piled means ढेर, ढेर लगा होना। एक फूल बेचने वाले की आवाज़ को सुनता है वो बच्चा, गुलमोहर की माला, क्योंकि गार्लैंड ऑफ गुलमोहर फ्लावर्स, गुलमोहर के फूलों की माला, ऐसी आवाज़ वो व्यक्ति देता है फूल बेचने वाला। बच्चा उसकी ओर खिंचा चला जाता है। वह वहाँ पर पहुँचता है जहाँ पर टोकरी में फूलों का ढेर पड़ा हुआ था। वह धीरे से बोलता है, मैं वह माला लूँगा, परंतु उसे पूरा अच्छे से पता था कि उसके मम्मी पापा वह उसे फूल खरीद करके नहीं देंगे, क्योंकि वह ऐसा कह देंगे कि ये फूल कैसे हैं, घटिया हैं, बहुत ही चीप हैं, चीप हैं ये फूल। इसलिए बिना उत्तर की वेट किए वह आगे बढ़ गया। A man stood holding a pole with yellow, red, green and purple balloons flying from it. The child was simply carried away by the rainbow glory of their silken colors and he was filled with an overwhelming desire to possess them all. But he well known, but he well knew his parents would never buy him the balloons because they would say he was too old, he was too old to play with such toys. So he walked on further.
कैरिड अवे का मीन्स यहाँ पर है फैसिनेटेड यानी आकर्षित हो जाना, अट्रैक्टेड हो जाना। रेनबो ग्लोरी, यहाँ पर रेनबो की, इंद्रधनुष की जो सुंदरता होती है, उसकी जो शाइन होती है, उसके लिए ये वर्ड यूज़ किया है। ओवरव्हीलिंग मतलब होता है ओवरफ्लोइंग यानी तीव्र, काफ़ी तेज। पजेसेस यानी टू ऑन यानी उस चीज़ों को पाना, पाने के लिए वर्ड यूज़ हुआ है। Farther means towards greater distance यानी आगे की ओर, दूरी पर। एक आदमी एक जो बम्बू उसने खड़ा कर रखा था या एक बांस को लिए वो खड़ा था जिसपे पीले, लाल, हरे और बैंगनी कलर के गुब्बारे उस पे लहरा रहे थे। बच्चा उन जो सतरंगी रेशमी कलर के जो इतनी शाइनिंग वाले जो बलून्स थे उनकी तरफ खिंचा चला जा रहा था। उसका मन हो रहा था, उसके मन में ऐसी तीव्र इच्छा उमड़ रही थी कि वो उन सभी गुब्बारों को खरीदे या उन सभी गुब्बारों को वो ले, परंतु उसे अच्छे से पता था कि उसके मम्मी पापा वो उसे कभी भी खरीद करके नहीं देंगे और उसको ऐसा भी कहेंगे कि तू इतना छोटा नहीं है कि गुब्बारे से खेले, इसलिए वह आगे चल देता है। A snake charmer stood playing a flute to a snake which coiled itself in a basket. Its head raised in a graceful bend like the neck of a swan, while the music stole into its invisible ears like the gentle rippling of an invisible waterfall. The child went towards the snake charmer, but knowing his parents had forbidden him to hear such coarse music as the snake charmer played, he proceeded further. कुछ मीनिंग्स यहाँ पे हम देखते हैं। स्नेक चार्मर ऐसा व्यक्ति जो कि हमें जादू दिखाता है सांप वगैरह का, जिसको हम सपेरा भी बोलते हैं। फ्लूट, यहाँ पे फ्लूट वर्ड स्नेक के लिए जो बीन बजाने बजाई जाती है उसके लिए यूज़ किया गया है। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है ये, यूज़ किया है as a musical instrument instrument. Rippling, rippling means होता है प्रोड्यूसिंग स्मॉल वेव्स, यानी छोटी छोटी लहरें जिस तरह से घूमती है उसके लिए वर्ड्स वर्ड को यूज़ किया है। Proceeded, it means walked forward, यानी आगे बढ़ जाना। कोवर्स मीन्स है रफ, रफ काफ़ी ज़्यादा रूखा, जिसके लिए वर्ड यूज़ हुआ है। एक सपेरा जो कि खड़े खड़ा होकर के बीन बजा रहा था और उसका सांप टोकरी में कोयल बना करके, कुंडली बना करके बैठा हुआ था। उसने गर्दन को उठाई और जिस तरह से स्वान होता है, जिस तरह से हंस होता है, वो अपनी गर्दन को उसी तरह से, उसी शान से घुमा करके मोड़ रहा था। बीन की उस आवाज़ को सुन करके, बीन के उस संगीत को सुन करके पानी की झरने की लहरों की भांति धीरे धीरे उसके अदृश्य तरंगों से कानों में जा रही थी, यानी वो आवाज़ सांप के कान नहीं होते, लेकिन फिर भी वो जो तरंगे निकल रही थी बीन से, वो सांप के कानों में जा रही थी। बच्चा सपेरे के समीप गया और उसे फिर वहाँ जाते से एक बात याद आई कि मम्मी पापा जो हैं वो उसे जो ये सपेरे का जो एक कोवर्स सॉन्ग चल रहा है, जो एक रूखा सा जो अजीब सा सॉन्ग चल रहा है, उसे सुनने के लिए मना कर देंगे, इसलिए वो वहाँ पर रुकता नहीं है, वहाँ से आगे बढ़ जाता है। There was a roundabout in full swing. Man, women and children carried away in a whirling motion, shrieked and cried with dizzy laughter. The child watched them intently and then he made a bold request. I want to go on the roundabout. Please, father, mother. Roundabout means होता है सर्कुलर मूविंग व्हील, यानी गोल घूमने वाला जो चक्री वाला झूला है उसके लिए वर्ड यूज हुआ है। फुल स्विंग मतलब होता है इन फुल स्पीड, काफ़ी तेजी से, तेज स्पीड में। श्रीक्ड मीन्स स्क्रीम्ड, चीखते हुए। इंटेंटली मीन्स ईगरली, यानी पूरी लगन के साथ। वो झूला काफ़ी गति से घूम रहा था, राउंड अबाउट वहाँ पर जो चल रहा था झूला काफ़ी तेज़ी से घूम रहा था। मैन, विमेन और बच्चे सभी उस झूले की में झूल करके काफ़ी ज़्यादा उत्तेजित होकर के काफ़ी ज़्यादा चिल्ला रहे थे, चीख रहे थे, कुछ ठहाके मार करके हंस रहे थे। बच्चा उन्हें लगातार खड़े होकर के घूर रहा था। फिर भी उसने इतना करेज अपने पापा या मम्मी के सामने वो इकट्ठा करके बोल न सका कि मैं भी इस झूले में बैठूंगा। लेकिन अचानक से क्या होता है, वो अपने करेज को या अपने साहस के साथ काफ़ी ज़्यादा हिम्मत को इकट्ठा करता है और ये बात बोल देता है कि मम्मी पापा मुझे भी इस झूले में बैठना है। There was no reply. He turned to look at his parents. They were not there ahead of him. He turned to look on either side. They were not there. He looked behind. There was no sign of them. Ahead means before someone, आगे किसी और के आगे, आगे किसी के, इसके मीनिंग के लिए यूज हुआ है। कोई उत्तर नहीं मिलता है उसको। वो मुड़ कर के अपने मम्मी पापा को देखता है, पर वहाँ पर कोई नहीं था। न वे आगे थे, न वो साइड में थे, न वो पीछे थे। उनका कहीं भी कोई नामो निशान नहीं था।
A full deep cry rose within his dry throat and with a sudden jerk of his body he ran from where he stood, crying in a real fear, Mother, Father. Tears rolled down from his eyes, hot and fierce. His first, his flushed face was convulsed with fear. Panic stricken, he ran to one side first, then to the other, hither and thither, in all directions, knowing not where to go. Mother, father, he wailed. His yellow turban came untied and his cloth, his clothes became muddy. Jerk means होता है ट्विस्ट, यानी झटके से। Rolled down means coming down, यानी लुढ़क जाना या बह जाना। फियर्स मीन्स होता है फ्यूरियस, यानी क्रोधित होना, गुस्से में हो जाना। Wailed means shouted and cried loudly, यानी रोना या विलाप करना। Convulsed means made sudden violent uncontrollable jerk, यानी काफ़ी ज़्यादा बच्चे जैसे उत्तेजित होकर के रोने लग जाते हैं, उस तरह की प्रतिक्रिया यहाँ पे बताई है। Hither and thither means here and there, यहाँ वहाँ। Muddy means full of mud, यानी कीचड़ में पूरा भरा हुआ, सना हुआ। यानी बच्चे के साथ क्या हुआ था, उसके सूखे गले में गहरी ऊँची चीख निकल जाती है, यानी उसका गला सूख जाता है चीखते वक्त। जहाँ वह खड़ा था वहीं से वो चीखना शुरू कर देता है, मम्मी पापा। एक झटके के साथ वो भागने लगता है। गर्म और भयंकर आँसू उसकी आँखों से गिरने लग जाते हैं। उसका जो बहुत ज़्यादा जो चेहरा भय के कारण, यानी उसके चेहरे पर काफ़ी ज़्यादा डर दिखाई देता है। डर करके, भयभीत हो करके वह पहले एक और फिर दूसरी ओर इधर उधर भागने लगता है। उसको समझ नहीं आता है कि वह कहाँ जाए। वह अपने मम्मी पापा को बुला बुला कर या मम्मी पापा को पुकार पुकार कर रोने लगता है। उसकी पीली कलर की जो पगड़ी होती है वो भी अनटाइड हो जाती है, वो भी खुल जाती है। उसके कपड़े सारे धूल में भर जाते हैं, गंदा हो जाता है यानी वो। Having run to and fro in a rage of running for a while, he stood defeated, his cries suppressed into sobs. At little distances on the green grass he could see through his filmy eyes men and women talking. He tried to look intently among the patches of bright yellow clothes, but there was no sign of his father and mother among these people, who seemed to laugh and talk just for the sake of laughing and talking.
रेज, रेज मीन्स एंगर यानी गुस्सा। सप्रेस्ड, सप्रेस्ड मीन्स क्वेल्ड यानी दब गई। सोप्स, सोप्स मीन्स होता है सिसकियाँ, धीरे धीरे रोना या आवाज़ निकालना, इसके लिए वर्ड यूज़ हुआ है। काफ़ी ज़्यादा गुस्से में वो इधर उधर कुछ देर तक दौड़ता रहता है और बाद में वो हार जाता है और वहीं पर खड़ा हो जाता है। उसकी जो वो चीख रहा था, जो चिल्ला रहा था, वो अब सिसकियों में बदल जाती है। वो रोने लग जाता है, वो धीरे धीरे रोने लग जाता है। अपनी उन धुंधली आँखों से, या जो आँखें डल हो गई थी रो रो करके, उनसे कुछ दूरी पर हरी घास पर खड़े कुछ लोग, लोगों को उसने बातें करते हुए देखा। पीले कपड़े पहने हुए उन लोगों के समूह में से वो अपने मम्मी पापा को ढूंढ रहा था, परंतु उनमें से वे कोई भी नहीं थे। वे लोग बिना बात के हंस रहे थे और बातें कर रहे थे। He ran quickly again, this time to a shrine to which people seemed to be crowding. Every little inch of space here was congested with men, but he ran through people's leg, his little sob lingering, Mother, Father. Near the entrance to the temple, however, the crowd became very thick. Men jostled each other. Heavy men with flashing murderous eyes and hefty shoulders. The poor child struggled to thrust away between their feet, but knocked to and fro by their brutal movements, he might have been trampled underfoot. Had he not shrieked at the highest pitch of his voice, Father, Mother. A man in the surging, surging crowd heard his cry and stopping and stooping with great difficulty lifted him up in his arms. कुछ वर्ड्स मीनिंग देख लेते हैं। सबसे पहले श्राइन्स मीन्स होता है टेम्पल यानी मंदिर। कंजस्टेड मीन्स थिकली क्राउडेड यानी काफ़ी ज़्यादा घनी जो भीड़ होती है उसके लिए वर्ड यूज़ किया गया है। जोसल्ड मीन्स एम्बॉइल्ड एंड पुश्ड, धक्का मुक्की करना। हेफ्टी मीन्स स्ट्रॉन्ग यानी शक्तिशाली। Brutal means cruel, cruel means निर्दयी। ट्रैम्पल्ड मीन्स क्रश्ड, क्रश्ड यानी पाँव के तलों के नीचे कुचला जाना, दब जाना। Shrieked means cry loudly in shrill voice, जोर जोर से चीखना। सर्जिंग मीन्स स्वेलिंग यानी उमड़ती हुई, भीड़ जो उमड़ रही थी उनके लिए वर्ड आया है। स्टूपिंग मीन्स बेंडिंग यानी झुकते हुए।
एक बार फिर वह बच्चा तेज़ी से दौड़ा और वह मंदिर की ओर गया, जहाँ पर से लोग आते और जाते हुए प्रतीत हो रहे थे, दिखाई दे रहे थे, लोग आ जा रहे थे। वहाँ पे उसने हर जगह पर देखा जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी। लोगों के पैरों के बीच में से निकलते हुए वह दौड़ रहा था, सिसकियाँ भरते हुए वह रो रहा था और अपने मम्मी पापा को पुकार रहा था। मंदिर के गेट के पास भीड़ काफ़ी ज़्यादा थी। भारी भारी लोगों के जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग जिनके शोल्डर्स थे, उनके बीच में लोगों की आंखों में जैसे ब्लड हो या बहुत ज़्यादा जो गुस्से में थे, एक दूसरे के साथ धक्का मुक्की कर रहे थे। उन लोगों के बीच में से बच्चे ने पाँवों के बीच में से घुस करके वहाँ से निकलने की कोशिश की, लेकिन ठोकरे खाते हुए वो बच्चा लुढ़कने लगा। वह किसी के पाँव के नीचे आकर दब जाता और वह ज़ोर से अगर नहीं चिल्लाया होता। जैसे ही उसने ज़ोर से आवाज़ लगाई, माँ बापू या मम्मी पापा, तो उसको सुनकर के लोगों ने फिर भी उसे नहीं दबाया। उसी भीड़ में से एक स्ट्रेंज मैन या एक सज्जन व्यक्ति या कोई अननोन पर्सन निकल करके आता है जिसने कि उसकी चीख को सुना था। काफ़ी मुश्किल से वह नीचे झुकता है और उस बच्चे को गोद में उठा लेता है। How did you get here child? Whose baby are you? The man asked as he steered clear of the mass. The child wept more bitterly than ever now and only cried, I want my mother, I want my father. The man tried to soothe him by taking him to the roundabout. Will you have a ride on the horse? He gently asked as he approached the ring. The child's throat tore into a thousand shrill sobs and he only shouted, I want my mother, I want my father. भीड़ से बाहर आकर के उस व्यक्ति ने उस बच्चे से पूछा, तुम यहाँ कैसे आए? तुम किसके बच्चे हो? बच्चा और ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाता है और बोलता है, मुझे अपनी मम्मी चाहिए, मुझे अपने पापा चाहिए। वह जो सज्जन व्यक्ति था वो उसको चुप कराने के लिए झूले वाले के पास लेके जाता है और उससे पूछता है, क्या तुम घोड़े पे बैठोगे? और उस, उसने रोना तेज कर दिया, ज़ोर ज़ोर से रोने लग गया और उसने बोला, मुझे अपनी मम्मी चाहिए, मुझे अपने पापा चाहिए।